हेलो फ्रेंड्स, क्या आप प्रेग्नेंट हैं और आपको सोनोग्राफी कराने की सलाह दी गई है और अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि क्या सोनोग्राफी कराना प्रेगनेंसी में सेफ़ है और कितनी बार सोनोग्राफी कराई जा सकती है? तो मैं Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको ये बताने जा रही हूँ कि प्रेगनेंसी में अगर आप सोनोग्राफी कराती हैं तो क्या उसका कोई नुकसान है, उसे कितनी बार करवाया जा सकता है और उसको करवाने के कोई साइड इफ़ेक्ट हैं क्या। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि सोनोग्राफी होती क्या है। सोनोग्राफी एक मशीन के द्वारा की जाने वाली जांच है जो कि आपके पेट के ऊपर इंस्ट्रूमेंट के रख कर ये पता लगाया जाता है कि अंदर जो आपके पेट के अंदर बच्चा पल रहा है वो उसका धड़कन कैसा चल रहा है, उसका साइज़ क्या है, उसमें कोई जन्मजात खराबी तो नहीं है या उसमें और कोई परेशानी तो नहीं है। तो ये बच्चे को जांचने का या बच्चे को देखने का एक तरीका है जो कि इस मशीन के द्वारा हम देख सकते हैं। अब दूसरा सवाल ये आता है कि क्या ये सेफ़ है? जी हाँ, सोनोग्राफी प्रेगनेंसी के अंदर बिल्कुल सेफ़ होती है, उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, कोई नुकसान नहीं होता है, क्योंकि सोनोग्राफी के अंदर जो किरणें यूज़ होती है वो अल्ट्रासोनिक रेज होती हैं, उनका किसी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और बच्चा आराम से स्वस्थ रहता है। तो आप सोनोग्राफी बेझिझक करवा सकते हैं, बिना किसी डर के, बिना किसी शंका के, बिना किसी सवाल के। बहुत सेफ़ है और बहुत बार भी की जाए तो भी कोई नुकसान नहीं है। बट जनरली जो स्टैंडर्ड सोनोग्राफीज होती हैं कि जब आपको प्रेगनेंसी का पता चलता है तब एक सोनोग्राफी कराते हैं, यानी कि छः हफ्ते के आसपास, डेढ़ दो महीने के आसपास आपको पता चलता है, तब हम एक सोनोग्राफी कराते हैं ताकि बच्चे का एग्जैक्ट ये पता चल सके कि बच्चे की धड़कन आई है या नहीं है और बच्चे का एज कितना है, यानी कि वीक्स कितने हैं और बच्चे का पोजीशन बच्चेदानी के अंदर ही है या कहीं बाहर तो नहीं है, क्योंकि ectopic pregnancy होने की समस्या भी हो सकती है। दूसरी सोनोग्राफी 11 से 13 हफ्ते के बीच में कराई जाती है, जो बच्चे का जन्मजात खराबी देखने के लिए किया जाता है, जिसमें नाक की हड्डी को चेक किया जाता है और एक सिर के पीछे के हिस्से का थिकनेस चेक किया जाता है, जिससे ये पता चलता है कि बच्चे के अंदर डाउन सिंड्रोम होने की कोई समस्या तो नहीं है। तीसरी सोनोग्राफी 18 से 20 हफ्ते पर की जाती है, जो बच्चे पाँचवें महीने के आसपास होती है, जिसमें बच्चा लगभग पूरा बन चुका होता है और इस समय ये थ्री डी सोनोग्राफी होती है, जिसमें बच्चे का पूरा चेक किया जाता है कि जो बच्चा बना है वो पूरी तरीके से सही बना है, उसमें किसी प्रकार की कोई जन्मजात खराबी नहीं है, यानी कि उसके आँखें, सिर, नाक, कान, मुंह, हाथ, हाथों की उंगलियां, पैर, पेट के अंदर का लीवर, हार्ट, किडनी, यानी ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से बनी हैं, उनमें किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। क्योंकि ये सोनोग्राफी कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि यदि बच्चे में किसी प्रकार का कोई नुकसान हो या कोई ऐसा डिफेक्ट हो जो कि आगे चलकर अपने को समस्या दे सकता है, तो हमारे इंडिया में जो एमटीपी का लॉ यानी अबॉर्शन का जो नियम है वो 20 हफ्ते तक का ही है। तो हम 20 हफ्ते से पहले पहले सोनोग्राफी कराकर ये जांच लेते हैं कि बच्चा जो बना है वो बिल्कुल सही बना है और उसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि जो आगे जाकर हमें परेशानी देगी। आजकल इसका थोड़ा एक्सटेंशन हुआ है, ट्वेंटी फोर वीक्स तक हम स्पेशल केसेस के अंदर अबॉर्शन कर सकते हैं, बट वो परमिशन के साथ परमिशन अवेलेबल है। तो इसलिए सलाह ये रहती है कि बीस हफ्ते से पहले पहले आप कराकर इजीली अपना डिसीजन ले सकती हैं। इसके बाद में जितनी भी सोनोग्राफीज एडवाइस की जाती हैं वो जनरली बच्चे की ग्रोथ देखने के लिए की जाती है, तो जनरली सातवें आठवें महीने में और एक बार एक नौवें महीने में एक बार सोनोग्राफी की जाती है। तो इस प्रकार से करीब करीब तीन सोनोग्राफी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, जो छः हफ्ते पर, ग्यारह से तेरह हफ्ते पर और अठारह से बीस हफ्ते पर की जाती है। इसके अलावा एक या दो सोनोग्राफी और की जाती है जो जनरली आठवें नौवें महीने के आसपास की जाती है, जिसमें बच्चे का वज़न चेक किया जाता है, पानी चेक किया जाता है, बच्चा का लाई कैसा, यानी कि बच्चा सीधा है या उल्टा है, प्लासेंटा कहाँ ऊपर है या नीचे है, तो ऐसे कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए सोनोग्राफी की जाती है। और कई बार बच्चे का अगर ग्रोथ नहीं हो रहा है, पानी की कमी लग रही है, तो दो से तीन सोनोग्राफी भी करनी पड़ सकती है। बट स्टैंडर्डली तीन सोनोग्राफी शुरू में और एक दो सोनोग्राफी लास्ट में की जाती है। तो ये सब सोनोग्राफी सेफ होती हैं, ज़रूरी होती हैं, करवानी चाहिए। और ये बिल्कुल दिमाग में सवाल ना लाएं कि सोनोग्राफी सेफ नहीं होती है, उनका कोई नुकसान हो सकता है। नुकसान होता है एक्सरे के कारण। अगर आप एक्सरे करवाती हैं, यानी कि छाती का एक्सरे या कोई पेट का एक्सरे आप करवा लेती है, तो उसमें जो किरणें होती हैं वो बच्चे के लिए नुकसानदेह होती हैं, बच्चे में जन्मजात खराबी पैदा करती हैं। तो हमें एक्सरे एडवाइस नहीं करना चाहिए, एक्सरे नहीं करवाना चाहिए। एक्सरे के साथ ही सीटी स्कैन के अंदर भी सेम किरणें यूज़ होती हैं, तो वो भी नहीं यूज़ करना होता, सीटी स्कैन भी नहीं कराना होता। एमआरआई कराया जा सकता है, सोनोग्राफी कराई जा सकती है, दोनों सेफ हैं। तो मैं समझती हूँ कि आज आपको ये क्लियर हो गया कि सोनोग्राफी आप बेझिझक करा सकते हैं बिना किसी डर कर, और करवानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि अगर आप सोनोग्राफी नहीं कराती हैं तो बच्चे की खराबियाँ हमें पता नहीं चलेंगी, तो जो आगे जाके आपको बहुत परेशानी दे सकता है। तो सोनोग्राफी बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, आपको करा लेनी चाहिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।